मेरे प्यारे दोस्तों मैं हूँ आपका होच शेफ धीरज आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक good quality fish stock हम लोग इस प्रकार से बनाते हैं हम लोग hotels में chicken stock और vegetable stock सबसे ज्यादा quantity बनाते हैं और हमें उसकी आदत पढ़ जाती है क्योंकि हम एक ही काम को बार-बार repeat कर रहे हैं पर जब fish stocks की बारी आती है किसी भी प्रकार के seafood stock की बारी आती है तो हम लोग कई सारी गलतियां करते हैं जिसके की कारण हमारे जो fish stock है वो cloudy हो जाता है खराब हो जाता है टेस्ट नहीं आता है या फिर आप बोल सकते हैं उसका color ही बिल्कुल change हो जाता है fish stock भी हमारे chicken या mutton के stock जैसा या vegetable stock जैसा दिखने लगता है तो आज इस वीडियो में मैं आपको वो सारे 5 points यहां पे लगबग 6 points से मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि एक good quality के fish stock को बनाने में लगते हैं दूसरा अगर आप continental kitchen में interest रखते हैं तो मेरी books है continental kitchen के उपर basics हैं ship की booklets हैं interview की booklets हैं आप ले सकते हैं मुझे whatsapp पे contact कीजेगा जहां पे आप वो सारी books ले सकते हैं दूसरा मेरा जो एक platform है especially chef लोगों के लिए platform आने वाला है digital chef hub के नाम से जिसको कि आप कुछ समय के बाद उस पे visit कर सकते हैं website पे और अलग-अलग प्रकार की चीज़े देख सकते हैं क्योंकि आप भी इस digital chef community का part हैं तो चलिए video सुरू करते हैं सबसे पहले आपको जब fish stock बनाना है तो आपको एक good quality की bones ही लेनी है आपको आपकी जो bones होनी चाहिए वो सिर्फ आपको लेनी है अच्छी quality की ये ना हो कि आपको सड़ी बदवुदार हडियां ले रहे हैं especially अगर आप जो fish के जो head है वो use करोगे आपके तो आपके करते क्या है हम लोग हड़ियां तो use करते हैं साथ में मच्छी की skins भी डाल देते हैं मच्छी की पूँच की जो बची कुछी चीज़े होती है वो सब कुछ डाल देते हैं जो actually में हड़िया नहीं होती है और हमारा जो fish stock है वो किसी और color का हो जाता है बड़ी बदबुदार stock बनता है हमें लगता है कि मच्छी का stock हमीसा बदबुदार होता है पर ऐसा नहीं है मच्छी का stock में बहुत ज़्यदा flavor होता है बहुत ज़्यदा अच्छी खुश्बु हो सकती है बदबु हम नहीं कहेंगे flavor उसमें कहेंगे बशरते आप अच्छी quality की हड़िया यूज करे है तो यह सबसे पहली सर्त है दूसरा यहाँ पर है आपने देखा होगा आपके जो stock है cloudy हो जाते है cloudy का मतलब है कि clean white color के नहीं आते हैं कुछ brownish ठोड़े टमेटो जैसे color के या फिर मटमेले color के हो जाते हैं जो की होते हैं क्योंकि हम लोग सिर्फ हड़िया हड़िया तो हम लोग मीट भी इस्तमाल करते हैं अगर हम लोग अपनी हड़ियों के साथ मीट का भी इस्तमाल करते हैं फिश के मीट का या फिश के किसी दूसरे पार्ट का तो हमारी जो stock है cloudy हो जाता है अगर आप चाहते हैं कि आपको एक वलूते sauce बनाना है तो आप सिर्फ हड़िया य यूज कर सकते हैं तो आपके उपर है कि आपको final product उसका क्या बनाना है तीसरा यहाँ पर है कि जब आप fish stock बनाएं तो आपको हड़ियों को सीधा boil नहीं कर लेना है आपको हड़ियों को धोने के बाद उसे butter में थोड़ा sautay करना है जी हां सिर्फ फिश एक ऐसा stock है जिसमे हड़ियों को हम लोग butter में पहले sautay बाद में जाके उसमें हम लोग मीरपुवा डालते हैं मीरपुवा के साथ sautay पर बाद में जाके अपना जो water यूज करते हैं बागे आप कोई बी stalk देख लीजिए हम लोग सीधा हड़ियों को use करते हैं पहले blanche करते हैं पर यहाँ पे हम लोग पहले फिश की सिर्फ हड़ियों को हड़िया ही हम पूरी बात करें अब फिश की सिर्फ हड़ियों को पहले बटर और बीर पुआ के साथ सौते करते हैं इसके बाद जो next point है वो है आपका कि आपको जो जो फिश यूज़ करने हैं यहाँ पे वो आपकी oily fish नहीं होनी चाहिए oily fish अगर आप यूज़ करेंगे तो जो आपका fish stock है वो oily हो जाएगा greasy हो जाएगा oily fish से मतलब है जैसे salmon और mackerel हमारी oily fish होती है अगर आप इस प्रकार की या यह दो fish यूज़ करेंगे तो आपका stock अच्छा नहीं आएगा flavor जादा अच्छे नहीं आएगा क्योंकि यह एक प्रकार की oily fish होती है बाकि दूसरी प्रकार की आप किसी भी प्रकार की आप यहाँ पे fish यूज़ कर सकते हैं आप kingfish की अड़िया रहे सकते हैं बहुत ही अच्छा stock उससे बनता है उसके बाद जब आप अपने fish stock को बना रह नार्मल पानी डालिए और इसको cook कीजे डारेक्ट आपको hot water यहाँ पे नहीं डालना है इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है इसके बाद जो सबसे last जो tip बोल सकते हैं एक अच्छा fish stock बनाने के लिए वह है आपके अपने stock को over cook नहीं कर लेना है ज्यादा समय तक नहीं प रखार की और vegetables यूज़ करी हैं तो हो जाते हैं उससे ज्यादा आपको cooking नहीं करनी है तो यहाँ पर यह मैंने लगबग 6 tips बता दी है जो कि एक अच्छे fish stock के लिए ज़रूरी होते हैं आप भी इन tips का यूज़ कीज़ेगा अच्छा एक अच्छा सा fish stock बनाईएगा और फि में solution चाहिए तो मैं आपके comment का जरूर अंसर करूंगा तो चलिए फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद